प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि Ecosystem या पारिस्थितिकी तंत्र क्या है। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर साधारण सी भाषा में कहा जाए तो Ecosystem जो है वो एक ज्योग्राफिकल एरिया या भौतिक क्षेत्र है जहां पर biotic और abiotic कंपोनेंट्स दोनों प्रेजेंट होते हैं और वो biotic और abiotic कंपोनेंट आपस में इंटरैक्ट करते हैं और इंटरैक्शन के साथ ही एक्सचेंज करते हैं मैटर और एनर्जी का। तो दोस्तों, कोई भी ऐसा geographical एरिया जहां पर biotic abiotic कंपोनेंट प्रेजेंट होते हैं, आपस में एक दूसरे से इंटरैक्ट करते हैं और उस इंटरैक्शन के थ्रू मैटर और एनर्जी का एक्सचेंज करते हैं, वो geographical एरिया एक Ecosystem कहा जाता है। तो मैं अगर इसका एक छोटा सा उदाहरण दूं तो जैसे आप समझ सकते हैं ये एक कोई माउंटेन है, तो ये पूरा का पूरा माउंटेन एक माउंटेनियस Ecosystem कहा जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे कि बहुत सारे पेड़ हैं, बहुत सारी घासें हैं और उसके ऊपर कहीं ना कहीं स्क्वेरल्स या लेपर्ड या ऐसे बहुत सारे animals हो सकते हैं जो आपस में इंटरेक्ट करते हैं, एक दूसरे को फूड की रिक्वायरमेंट्स के लिए खाते हैं और इस तरीके से मैटर का ट्रांसफर और फूड का ट्रांसफर होता है। मतलब यहाँ पर बहुत सारी फूड चेन्स होती हैं। तो आप देख सकते हैं ऐसे लिविंग organism भी होते हैं, प्लस rocks है, सॉइल है, ऐसे नॉन लिविंग चीजें भी यहाँ पर हैं। उसके साथ साथ एयर भी यहाँ पे होती है। एयर से जो होता है ब्रीद करते हैं animals वगैरह, और जो भी अगर कोई लिविंग बीइंग है एनिमल के अलावा तो, और ये जो पेड़ पौधे हैं ये भी कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, ऑक्सीजन रिलीज करते हैं, और सबके बीच एक इंटरडिपेंडेंसी है। मैटर का एक्सचेंज फूड के थ्रू हो रहा है और उसी के थ्रू एनर्जी का एक्सचेंज हो रहा है। तो ये जो geographical एरिया होगा ये एक Ecosystem हो जाएगा, मतलब कि जैसे ये कहा जा सकता है माउंटेनियस Ecosystem. ऐसे ही हो सकता है कहीं पर डेजर्ट हो और वहाँ डेजर्ट के अपने animals हों और वो reptiles हों, स्कॉर्पियंस हों, बहुत सारे वो आपस में एक दूसरे को खाएं पिएं, एक फूड चेन का फॉर्मेशन करें, सनलाइट लें, एयर लें, और इस तरीके से यहाँ पर लाइफ जो है वो जैसी भी है रेयर कंडीशंस में भी पॉसिबल हो। तो ये एक Ecosystem हो जाएगा, डेजर्ट Ecosystem. ऐसे ही एक्वेटिक animals पानी में रहते हैं और छोटे कीड़े मकोड़ों को बड़ी मछलियां खाती हैं, मछलियों को मगरमच्छ खाते हैं, मगरमच्छ को भी कोई खा सकता है। तो ऐसे यहाँ पर एक Ecosystem का फॉर्मेशन होता है। तो जब ये वाटर में होगा तो ये पॉन्ड या एक्वेटिक Ecosystem हो गया, किसी माउंटेन पे हुआ तो माउंटेनियस Ecosystem हो गया, डेजर्ट में हुआ तो डेजर्ट Ecosystem हो गया।
तो ऐसे छोटे-छोटे बहुत सारे Ecosystems एग्जिस्ट करते हैं और उसको छोटे Ecosystem मिलकर के एक बड़ा Ecosystem बनाते हैं। जब Ecosystem बहुत बड़ा हो जाता है, मतलब कई सारे Ecosystems आपस में जुड़ जाते हैं, तो एक बायोम का फॉर्मेशन करते हैं और Biomes मिलकर के biosphere का फॉर्मेशन करते हैं। तो प्यारे दोस्तों, इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि जो ये Ecosystem है ये स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट हो जाते हैं एक तरीके से biosphere का, क्योंकि कई सारे Ecosystem से मिलकर के बायोम बनते हैं और फिर बायोम से कई सारे biosphere बनते हैं। जैसे मैं बायोम की बात करूं, मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल दूं। जैसे आप मान के चलिए कि इंडिया मॉनसूनल फॉरेस्ट बायोम है, तो भारत का क्लाइमेट मानसून है, यहाँ के फॉरेस्ट जो हैं वो मानसूनल हैं, लेकिन अब यहीं पर बहुत सारी नदियां हैं, मतलब रिवराइन Ecosystem नदियों का हो गया, और उसके साथ बहुत सारे पहाड़ हैं, माउंटेनियस Ecosystem, बहुत सारी लेक्स हैं, लेक Ecosystem हो गया, प्लेन्स हैं तो प्लेन में मैदानी क्षेत्र में एक प्लेन Ecosystem हो गया, मैदानी पारिस्थितिकी तंत्र। और ये सारे पारिस्थितिकी तंत्र जब आपस में जुड़ते हैं तो जुड़ करके ये एक मॉनसूनल बायोम बनाते हैं। वैसे ही बहुत सारे biome, monsoonal biome, tropical rain forest biome, Mediterranean biome, taiga, tundra, ये सब मिलकर के biosphere का फॉर्मेशन करते हैं। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि जो Ecosystem है वो सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ biosphere है। तो दोस्तों याद रखिएगा कि इस तरीके से जब यहाँ exchange of matter and energy होता है, तो क्योंकि जो plants होते हैं वो abiotic कंपोनेंट्स का यूज करके, मतलब हवा पानी का यूज करके प्राइमरी प्रोड्यूसर्स बनते हैं, खाना बनाते हैं और वो खाना वो खुद भी खाते हैं और दूसरे animals को भी खिलाते हैं जो खाना बच जाता है। तो इस तरीके से यहाँ पर abiotic और biotic कंपोनेंट के बीच में जो एक्सचेंज होता है, जो एक साथ ये काम करते हैं, इसी से लाइफ का फॉर्मेशन होता है। इसीलिए Ecosystem को structural and functional unit of biosphere या structural and functional unit of life भी कहा जा सकता है। तो प्यारे दोस्तों अब आइए आगे देखते हैं। तो प्यारे दोस्तों, it is structural and functional unit of biosphere. और ये जो Ecosystem होता है इसमें biotic abiotic दोनों कंपोनेंट होते हैं। उसके साथ साथ ही Biotic factors जो होते हैं वो मिला करके बनते हैं plants, animals, reptiles, parasites और दूसरे बहुत सारे organisms से। Abiotic factors जो होते हैं उनमें rocks, temperature, cloud, humidity, ये सारी चीजें आती हैं। और इसमें हर एक फैक्टर किसी ना किसी दूसरे फैक्टर पर डिपेंड करता है, मतलब इंडिपेंडेंट, यहाँ पर डिपेंडेंसी बहुत ही ज़्यादा होती है एक फैक्टर से दूसरे फैक्टर की, डायरेक्टली चाहे वो हो चाहे इनडायरेक्टली हो, लेकिन कहीं ना कहीं आत्मनिर्भरता एक दूसरे पर होती है। अब जैसे मैं एक बात बोलूं कि temperature और ह्यूमिडिटी किसी भी जगह की रेनफॉल को डिसाइड करते हैं, किसी भी जगह मतलब किसी भी एक ecosystem की जितना temperature रहेगा उतनी ह्यूमिडिटी होगी अगर वाटर का सोर्स है क्लाइमेट में, और उतनी बारिश होगी। तो बारिश जितनी होगी उतना वेजिटेशन होगा। तो ecosystem की प्रोडक्टिविटी को जो है वो temperature, humidity और रेनफॉल डिसाइड करते हैं, और ये डिसाइड करते हैं कि कितनी वेजिटेशन होगी किसी भी जगह पर। जब temperature का चेंज होता है किसी ecosystem में तो उससे क्या होता है कि वेजिटेशन के पैटर्न में भी चेंज आता है, क्योंकि रेनफॉल पैटर्न भी temperature से चेंज होता है। तो जब भी temperature कहीं का जब बढ़ता है तो उससे क्या होता है कि अगर वहाँ वाटर के सोर्सेस हैं तो रेनफॉल बढ़ता है, और बारिश ज़्यादा होती है तो वेजिटेशन ज़्यादा होगी। एवरग्रीन जो फॉरेस्ट होते हैं वहाँ पर ऐसा ही होता है। तो जब temperature में चेंज होगा तो ecosystem की वेजिटेशन भी जो है वो चेंज होगी उसके साथ ही, और इसके साथ रेनफॉल चेंज होगा। जैसे एवरग्रीन जो रेन फॉरेस्ट होते हैं वहाँ वेजिटेशन बहुत ही ज़्यादा होती है, क्योंकि बारिश बहुत ज़्यादा होती है हाई temperature के कारण से इक्वेटोरियल रीजन के आसपास। लेकिन वहीं पर डेजर्ट जो रीजन है वहाँ की वेजिटेशन कैसी है, जीरोफाइटिक है, ज़्यादा वहाँ पर कैक्टस वगैरह ये सब होते हैं, क्योंकि बारिश कम होती है, दो temperature वहाँ पर ज़्यादा होता है, बट वाटर सोर्सेज नहीं होते हैं, तो ह्यूमिडिटी एयर में नहीं होती है। तो animals और plants जो होते हैं उनको हमेशा temperature की जो चेंजिंग कंडीशंस हैं उनके साथ एडाप्ट करना पड़ता है। अगर उनकी एडाप्टेबिलिटी नहीं रहेगी तो धीरे-धीरे क्या हो जाएगा कि वो या तो एनिमल है तो दूसरे ecosystem में मूव कर जाएंगे, या तो फिर वो खत्म हो जाएंगे धीरे-धीरे। तो कहीं ना कहीं temperature, humidity, रेनफॉल ये ecosystem को कंट्रोल करते हैं। मतलब abiotic फैक्टर्स बहुत हद तक जो है वो biotic factors को कंट्रोल करते हैं किसी ecosystem में। अब ये ecosystem छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है। जैसे एक माउंटेनियस ecosystem की बात की जाए तो कोई स्मॉलर माउंटेन पे भी माउंटेनियस ecosystem डेवलप हो सकता है, या हिमालय जैसे बड़े माउंटेन्स पे भी एक माउंटेनियस ecosystem डेवलप हो सकता है। तो ये छोटा या बड़ा भी हो सकता है। इसके एग्जाम्पल नीचे दिए हुए हैं कि forest, mountainous, lake ecosystem, pond ecosystem, ये बहुत सारे ecosystem हैं। और भी इसकी बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती हैं जिसको हम किसी अगले वीडियो में देखेंगे, प्रॉपर्टीज ऑफ ecosystem इस टाइप से एक वीडियो करके। आइए मैं आपको इसको थोड़ा सा हिंदी में दिखा करके आज के इस वीडियो को ख़त्म करता हूं। अगर आपको मेरा वीडियो सही लगता है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए।
तो प्यारे दोस्तों, पारिस्थितिकी तंत्र एक प्राकृतिक इकाई है जिसमें एक क्षेत्र विशेष के सभी जीवधारी जैसे पौधे, जानवर और अणुजीव शामिल हैं, जो कि अपने अजैव पर्यावरण के साथ अंतरक्रिया करके एक संपूर्ण जैविक इकाई बनाते हैं। इंटरेक्शन के बाद लाइफ का फॉर्मेशन होता है। इस प्रकार पारिस्थितिकी तंत्र अन्योन्याश्रित अवयवों की एक इकाई है जो एक ही आवास में को बांटते हैं। परितंत्र में आमतौर पर अनेक खाद्य जाल बनते हैं जो पारिस्थितिकी तंत्र के भीतर इन जीवों को अन्योन्याश्रय और ऊर्जा के प्रवाह को दिखाते हैं, जिसमें वे अपने आवास, भोजन व अन्य जैविक क्रियाओं के लिए एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं। तो कुल मिलाकर के यही है कि biotic कंपोनेंट, abiotic कंपोनेंट दोनों होते हैं पारिस्थितिकी तंत्र में, और ये एक्सचेंज करते हैं मैटर और एनर्जी का, और इस तरीके से पूरा का पूरा ये फंक्शन करता है। दोस्तों, पारिस्थितिकी तंत्र हमेशा स्पेशियल और टेम्पोरल डायमेंशन में भी देखा जाता है, मतलब कि किसी एक समय और किसी एक विशेष स्थान के बारे में कहा जा सकता है, क्योंकि पारिस्थितिकी तंत्र जो ये आपका है, ecosystem जो होता है, ये चेंज भी हो सकता है समय के साथ में, बायोटिक सक्सेशन वगैरह अगर होते हैं। इन सारी चीजों को देखेंगे अगले वीडियोस में। आज के लिए इतना ही। Thank you very much guys.